दोस्तो हम सब करते हैं printer का इस्तमाल पर क्या आप जानते हैं कि कितने तरीके के होते हैं printer और किस तरीके से करते हैं काम और अगर आप नहीं जानते हैं तो बने रहे हैं मेरे साथ वीडियो को देखेगा पूरा कीजिएगा like share और मैं आपसे बात करने वाला हूँ इसी printer के बारे में आप कर सकते हैं scanning printing photocopy and fax भी आप इससे कर सकते हैं और बात करें हमारे पहले प्रेंटर यानी dot matrix printer की तो यह कैसे काम करता है यह काम करता है ब्लैक टलर की सीड धातू की पिनों के जरी जिनमें 9 से 24 पिने तक होती है और इन ही पिनों को देखकर इसकी quality को पहचाना जाता और यह printer आपको देखने को मिलता है railway station पर टिकेट काटने के लिए post office में registry कराने के लिए या फिर आपको bank में जब आप statement लेने जाते हों वहां पर यह आपको printer देखने को मिल जाए खैर dot matrix printer तो हो गया government के काम के लिए पर हम बात करें अपने घर में यूज होने वाले printer के बारे म पर इसके मुकाबले अगर आप laser jack से print करें तो वह text वगरा को लिखने के लिए बहुत अच्छा है पर photos को ठीक से print नहीं कर सकता है तो अगर आपको photo print करनी है तो उसके लिए ink jack printer बहुत अच्छा है पर अगर आपको text के लिए चाहिए papers वगरा की copy करनी है papers वगरा की print निकाल यह काम करता है colors cartridge के जरीए जो colors को पाइट में होते हुए न्यूजल सा color आता है न्यूजल को निकाल कर डालती है paper पर और paper पर पढ़ने के बाद इने तरीके से print करता है पूरा system और यह पूरा काम होता है पूरे मिले जूले system के साथ और मैं बताता हूँ इस system के बारे में कि क्या क्या होता है इस inkjet printer में तो inkjet printer में सबसे पहले होती है paper tray फिर एक try belt फिर होती है sliding dot उसके बाद होता है striper motor और उसके बाद होती है हमारी ink cartridge जिसके दरी हमारे color निकल कर जाते है liquid वाली ink इसमें भरी होती है और इसी के साथ sliding dot पे लगा होता है printing head जिसके अब इस printing head के अंदर होता है resistor और resistor के बाद होता है ink drop plated और इसी ink drop plated के बाद होता है ink chamber और finally ink chamber के बाद होता है microscopic nozzle जिसके जरीए सारा काम होता है nozzle color को paper pen टालती है और फिर उसके बाद पूरा print बनना सुरू होता है इस सारी process में लगता है बहुत सारा time यह आपकी photo को तो बहुत बढ़े तरीके से print कर देता है और अब तक का सबसे काम्याब printer है अगर आपको अपन print करने में इतना अच्छा नहीं है और वहीं बात करें इन दोनों की cost की तो आप अगर inkjet printer लेते हैं तो starting में जब इससे आप खरीदेंगे तो इस सस्ता पड़ता है पर जब आप इससे printing करते हैं किसी भी तरीकी की तो वह आपको महंगी पढ़ जाती है और laser printer को अगर आप ख घर के लिए photo wall है उससे अपनी photos print कर सकते हैं अपने बच्चों के काम कर सकते हैं अपना data print कर सकते हैं अपने documents निगाल सकते हैं और inkjet printer में एक और खरावी है मैं आपको बता दूँ कि inkjet printer को अगर आप बंद करकर रख देते हैं 25-30 दिनों के लिए तो इसके nizzles जाम हो जाते और इसके साब बात के लिए laser printer के मगाने जम के तो laser printer में होता है पहले laser scanning unit जो करता है अपके data को scan और उसके बाद होता है glass mirror और उसके बाद होता है toner coated roll जिसे हम कह सकते हैं इसका cartridge और इसी cartridge के जरीए इस सारी चीजे print होती है इसमें से ही वह color निकल कर आता है और इस toner के सामने लगा होता है photoreceptor drum और इस photoreceptor drum के उपर लगा होता है charging electrode क्रोणा पायर जिसके जरीए drum पूरी तरीके से charge हो जाता है एक support layer बन जाती है तो हमारा पहला काम जो सुरू होता है laser scanning से तो laser scanning जब आपके data को scan कर लेता है उसके बाद उसके codes में बदल कर उसको data में change करकर बेचता है mirror के पास और mirror उसे transfer करता है इसी drum के उपर जब वो drum के उपर पढ़ती है light तो drum पर जो electrodes charge हुए होते हैं वो जाते है dead और उतने area में आपका data छप जाता है जब वो घूम कर आते हैं toner के पास तो toner जो uncharge जगे होती है उस पर लगा देता है powder और वो powder जो नीचे घूम कर जात जाता है जिसकी वज़े से गरम होकर यह set हो जाता है paper के साथ और आपको बाद में हाथ में लेने के बाद powder चुटता नहीं है और गिरता नहीं तो इस तरीके से printer पूरा काम करता है और आप बात कर लें अपने all in one printer की तो all in one printer एक बागई कमाल का printer होता है यह हर चीज को बड पूरे printer को यूज नहीं कर सकते मतलब अगर print करने वाले जगह खराब होई है तो आप scan वाली जगह भी यूज नहीं कर सकते इस printer के साथ में यह problem होती है पर यह printer होता है बड़ी-बड़ी shops के लिए बड़े-बड़े cyber cafes के लिए या बड़े-बड़े offices के लिए आपको अगर अपने घर पे लगाना है तो मैं आपसे कहूँगा कि आप inkjet printer ही लगाए क्योंकि इससे आप अपनी family photos भी print कर पाएंगे अपने data भी print कर पाएंगे हो सकता है इसमें आपको थोड़ा time लग जाएगा पर यह छोटा सा बिल्कुल प्यारा सा होता है इसे आप कहीं भी अपने वीडियो में ताकि मैं उसमें कर सकूँ सुधार आप ही के लिए और आपको दे पाऊँ एक बड़िया वीडियो एक बड़िया content और फिर भी अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज कीजिए ऐसे like share और अगर आप मेरे चैनल पे नया है तो कलिजिए ऐसे subscribe त तो फिलाल के लिए वीडियो में इतना ही मिलते है अपनी किसी next वीडियो में तब तक के लिए good bye and take care of you